हेलो एवरिवान वेल्कम बेक तो मैं चैनल मैं बभीताब का बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल सरकी दादरी वलोगर पर आज तारिक 26 और शुबह के बज चुके हैं 8 तो मैं आज शुबह से ही अपनी वीडियो की शुरुवात कर रही हूं आव ज़ियों मैं आफने पूरे दिन का Dorti शेयर करूंगे आपके साथ kAll शुबह मैं ने चड काशिक जाले एक चाई में बिल्कूल सीम्पल तरीके से बनाती हूं मैं पकोड़े पकोड़े कुछ नहीं डालती हूं और इधार अब ये वी उठ चुके हैं और मा भी उठ चुकी है तो अब मैं बना जूँ हम तीनों की सुबह सुबह मैंने अपने अकेली की बना के पी लिए ये सेकंड शाय है मेरी अ वैसे तो आज बाहर तो निकलना होता नहीं है इसलिए घर में कुछ ने कुछ लगे रोग दो दिन से ये कहीं जाते नहीं है तो इसलिए घर में ही लगे रहते हैं पूरे दिन दो दिन से एकी काम पकड़े हुए कि पंखे साफ करना, पंखे उतारना, उनमें ग्रीस पानी देना हुए, वैसे ये काम भी बहुत जरूरी है, क्योंकि साल में एक बार तब हम सुरू करते हैं पंखा चलाना तो रिपेरिंग तो जरूरी है ये, और अगर यही काम हम बार में पिश्टरी करवाते हैं, तो 304 रुपयार हम से यही ले लेते हैं, तो ये भी वचत और टाइम पास में, तो पूरा दिन पतानी कब चला जाता है, क्योंकि काम तो यह करते हैं और लेकिन यह अना की घर में कोई तबाद में काम करता है, तो उसके पीछे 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 चुके हैं ग्यारहा है है और म्यद्णाने को है बनाना है और इनको आवास देना कि रोठी इन देड़ना है अपनी दालते जाओbn और पकड़ा तो मैं बनाती जाओंगी और ये साथ-साथ जाहें कड़ी रोटी निम्बो का अचार और एक कप लसी यह सुबब खाना खाना कुना सब खा चुके बीद में और सफाई का काम हो चुका है सारा ताइम हो चुका है आप दो दो बच चुके हैं क्याम के आप तक कि नोंने दो पंखे ठीक करके लगा चुके हैं और एक कोको लेबैठे ही हैं तो बीचित में ये ठख चुके हैं तो इन्होंने कहां कि चाय बिनाओं मैं ठख चुका हूं पहले मुझे तो ये चाय तो माज चाय बनाने के लिए तन में अब चाय बनती अब लिए कि तो बन ते ने इसाथ भी बनती है क्योंगी मज़ाई बहुत प्रिति हूँ बन की अतबी ले ही रेती हूं और आप बच्छों को भी बूख लग चुकी है क्योंकि तीन बजने वाड़े होती हैं अब तो उनके लिए बनाती हूं मैं छोले बटूरे क्योंकि थोड़े से एक कटोरी छोले बटे थे मेरे पास मैंने उनको सुबह भी गो दिया था तो उनक दूसरे पतिले मा टालकर रख दूंगे धिल के अंदर और पीछ्टी कां चाय के बाद देखती हूं मैं लेकिन वही बात हम तो बार-बार चाय पी लेते हैं लेकन बच्छे या esperar बार पी लेता नहीं तो उनको भी भूग तो लगी ही तो ऐनके लिए कुछ बनादी हूं तो चाय पीने के बाद मैं छोले उबलने के लिए रख दूँगे और बाद में बनाऊंगे बटूरे चाय पीते हैं ये लग चुके हैं काम पर ये देखें पंखे के डाक्टरी शुरू कर दिये हैं और ये यही बता रहे हैं कि अगर ये मिश्टरी को दे तो तो 300-400 रुपे कराम से ले लेता है और बात भी सच है ये और आप मैं आच की मुरस होई के अंदर वापीस साढ़े तीन बच चुके हैं मैंने चड़ा दी कड़ाई और इसके नदा दिया थोड़ा सर्शोगा तेल और एक प्याज और एक टमाटर को मैंने बारी काट लिया और मेरा तेल गर और इनको अच्छे से मिला लूँगे और थोड़े थोड़े प्याज ब्राउन होने के पास मैं इसको अधरकस है मेरे पास बिल्कुल छोटा सा इससे अधरकस के डाल दूँगे अरे मिर्थी मैं इसके अंदर डालती नहीं क्योंकि बच्छे खाते नहीं अगर कटी हुगा प्रिमीटियाती है तो उसको निकाल देते हैं तो इसको निकाल देते हैं तो बिल्कुल साथ्ने सिंपल छौले पास देख्स करते हैं बच्छे मैं बच्छ scripture करें तुमाटर् गोट हैårके दबा दबाके अच्छे से मैश कर दूँए क्योंकि पता नहीं आद कि टेमाटर हैं कि इसी भावती सकत है इंका छिल का और विखुरी अगर बेकीस बनाते हैं सिट्टी लगवाते हैं तो छिल का वैसा का वैसा ही रहता है और इसके अंदर में डाल दूंगे अपने एक टी क अंदर ही डाल लेती हूं सारे मसाले आल्धी पाउडर दन्यापाउडर नमाग और मेर्शी पाउडर थोड़ा सा गरब मसाला और चोला पाउडर बस ओर ज्या़ा कुछ नहीं डाल दे चोले भी मेरे उबल चुके हैं बिलकुल चोले उबालते वक्त मैंने इसके अंदर एक पोठली में चाई पत्ती थोड़ी सी बांद के डाल दी थी बहुत ही अच्छा निकल के आया है है अगर इसके अंदर नहीं डालती अगर इनको चोकती हुँ तो थोड़े से पानी में चाई पत्ती उबाल के वह पानी चान के भी डाल देती हूँ लेकिन आज मैंने पोटली में बांद के डाल दिया तो इसे देखे चोड़ लोगा कलर कितना अचा है अब इसको मैं डखके रख दूँगी 5-7 मिनट पकने के लिए अब चोड़े पकते रहेंगे और मैं थोड़ा साटा लगा लूँगी मैदा बटूरों के लिए तो इसके अंदर दूँगे मैं छोटा किम से बेकिंग पौउडर सूधिके मैं अगर इस से नहीं मिला ना स्चाई तो आपकी मीदा मैं जले के मैदा और ंसके अंदर ही बेकिंग पाउडर के इसको चान सकते हो तो अपने आप हीम लेकिन मैंने मेद्धा को चान के डाल रखता है डीपी में तो इसको मैं ऐसे मिला लूँ है तो इसके अंदर डालोंगो मैं थोड़ा सा घी और इसको मैं अच्छे से मैस कर लूँ है अट्टा बनाते वक्त मेरे को हर बार अपने अंगुठियां उतारनी पढ़के हैं क्योंकि अंदर डालोंगे दो कटोरी वरके दई और गुन-गुने पाने से अटा लगा लूँ है इसको मैं दो मिनिट के लिए रख दूँगे तब तक यह सेट हो जाएगा और शबजी में भी बन चुकी है और बटोरों के लिए मैंने तेल गरम कर लिया और बेलने के लिए मेरे ब के लिए और नंदर बटोरे और एक दो दो बते खाते जाएगे और श्याम की भोग इनकी इस्यान तो जाएगी तो इसको मैं क्या बनाती हूं लगिन फिकाल के लिए तो यह बहुत तरड़ी चार बत शुके हैं जरात का खाना बनाओंगे मैं आठ बजे तब तक श्यान बत बटोरे मेरे बनी दे अल्मॉस्ट अब मैं छोड़े से प्याज काठने हुए चलाद के लिए इस तरह ऐसे गॉल बिल्कुल अच्छे की तरह है और इसके अंदर डालोंगे मैं नमक नमक के साथ ही मैं डालोंगे मेरे पास निम्वू का जूस है थोड़ा सा मेरे बोटल में रख रखा है निकाल के थोड़ा सा वो डालोंगे अगर नमक ऐसे ने डालो तो नमक के पानी में इनको डाल दी क्यार वोड़ा जो जूरा वोड़ा वोड़ा प्रहें लाड़ा वोड़ा प्लाव प्लाव बेह यार।